सौगत है आपका फिल्म ग्यान के एक और एपिसोड में लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोग का शुक्रियादा करना चाहूंगा जिन्होंने भी इस चैनल को सब्सक्राइब किया और 1000 सब्सक्राइबर तक पहुचाया लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म के प्री प्रोडक्शन के बारे में अगर आप filmmaking के बारे में थोड़ा भी जानते हैं तो आपको पता होगा film बनाने की 3 steps होते हैं जो की है pre-production, production और post-production pre-production किसी भी project का सबसे पहला step होता है चाहे वो कोई commercials हो, music video, short film या फिर कोई feature film ही क्यों ना हो pre-production एक planning और executional process है जो script ready होने के बाद और production से पहले किया जाता है इस process में director, cinematographer, producer, first assistant director, production manager, production coordinators और location scouts की involvement होती है लेकिन ये चीज़े हर project के budget और उनके production size पर matter करती है कि ये सारा काम अलग-अलग लोग संभाल रहे हैं या फिर 2-3 लोग मिल कर ये सारा काम करते हैं pre-production में आप सबसे पहले अपनी shooting script को lock या फिर finalize करते हो और उसको scenes में divide करके उनको shortlist करते हो जिनकी मदद से आप अपना storyboard create करते हो जो आपको film की location, props, number of cast and crew, costumes, special effects और visual effects identify करने में मदद करता है इस process के बाद आप अपने budget को finalize करते हो और ये independent filmmakers के लिए काफी ज़्यादा जरूरी चीज़ है ताकि आप अपने budget के हिसाब से money को अपने project में divide कर सके उसके बाद आप location, prop, costume select and secure करते हो cast and crew को finalize और hire करने के बाद अपने scene और weather के हिसाब से shooting date schedule करते हो और film equipment finalize करते हो और सब कुछ finalize होने के अबाद आप अपनी cast के साथ story, share और rehearse कर सकते हो pre-production filmmaking का सबसे important part माना जाता है और अगर आप अपना pre-production अच्छे से कर लो तो आपका production stage बहुत ही smoothly होगा तो वीडियो खतम करने से पहले हम एक बार फिर देख लेते हैं कि pre-production में आप सबसे पहले क्या करते हैं सबसे पहले आप shooting script को lock या फिर finalize करते हैं script को scene के हिसाब से breakdown करते हैं अपना storyboard create करते हैं budget को finalize करते हैं और अपने film के हिसाब से location, prop, number of cast and crew, special effects and visual effects को identify करते हैं उसके बाद अपनी location को scout और उसके permit का arrangement करते हैं अपने shoot को schedule करते हैं अपने filming gear को finalize करते हैं और सब कुछ complete होने के बाद आप अपने cast के साथ story rehearse करते हैं तो आज की video के लिए सिर्फ इतना ही guys मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आई है तो इस video को like कीजेगा अपने film में family और friends के साथ share कीजेगा और इस channel को subscribe करना ना भूलेगा जो की motivate करेगा मुझे आउसम content बनाने में आप लोगों के लिए तब तक के लिए कुछ बड़िया films देखिए और बनाईए